अब देखते हैं go to statements. Go to statements ये क्या है, एक jump statement की तरह बिहेव करता है। और इसका सबसे पहले हम सिंटैक्स देखते हैं। सिंटैक्स में क्या है, go to label semicolon statements label statement. यहाँ पे ये जो goto है ये कीवर्ड है जो कि हम इसे चेंज नहीं कर सकते। लेबल, लेबल क्या है कि इसको हम बोल सकते हैं एनी वैलिड आइडेंटिफायर। आइडेंटिफायर पता है, तो कोई भी हमारा वैलिड आइडेंटिफायर हो सकता है, हम अपना नेम ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। और सेम यहाँ पे लेबल, तो ये हो गया लेबल। ध्यान रहे कि जहाँ पे स्टेटमेंट्स, ये क्या है हमारा स्टेटमेंट्स है, statement हमेशा सेमी, हमेशा जो है सेमी कॉलन से एंड होता है। और ये हो गया लेबल, तो यानी जहाँ पे कॉल हो रहा है, कॉल नहीं बोल सकते, जहाँ पे हम लेबल statement यूज़ कर रहे हैं goto statement, तो वहाँ पे सेमी कॉलन है। लेकिन जहाँ पे कंट्रोल सेंड करना है, हमारा जहाँ पे कंट्रोल सेंड करना है तो वहाँ पे लेबल नेम देने के बाद यहाँ पे कॉलन है, इस बात का ख्याल रखना है। और उसके बाद statement. अब क्या होगा कि जैसे हमारा फ्लो आया कंट्रोल यहाँ तक, यहाँ पे आया, यहाँ आने के बाद क्या हुआ, ये इसको क्या मिला, लेबल। तो अब ये सारी जितनी सारी चीज़ें हैं ये डायरेक्ट स्किप हो जाएंगी और यहाँ पे आएगी। एक और बात है कि हमें पता है कि हमारा जो कंट्रोल होता है इधर से टॉप टू डाउन आता है। अब क्या होगा कि goto लेबल यहाँ पे आया, ये लाइन स्किप हुई, ये होगा, डायरेक्ट यहाँ पे कंट्रोल आया और फिर एज यूजुअल जैसे हमारा प्रोग्राम इधर बॉटम तक चला जाएगा। अब ये तो हो सकता है हमारा क्या हो कि लेबल पहले है और यहाँ पे मतलब goto statement पहले और लेबल बाद में डिफाइंड है, तो यानी कि जंप कर रहा है, लेकिन किस तरीके से जंप कर रहा है, फॉरवर्ड। तो इसको हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड बोलते हैं, फॉरवर्ड जंप। और इसको हम फॉरवर्ड goto statement भी बोल सकते हैं। और अगर हमारा क्या है कि goto लेबल हमने यहाँ पे दिया और कुछ सपोज करो कि यहाँ पे मैंने लेबल कुछ दूसरा किया और उसका जो यहाँ पहले डिफाइन है, तो यहाँ से क्या होगा, backward जाएगा। तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं backward जंप। पेन खत्म हो गया लगता है। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा backward जंप। अब ध्यान देने वाली बात ये है कि अगर फॉरवर्ड जंप होता है तो ये लाइन जो है यहाँ से ये स्किप हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पे आ गया। लेकिन अगर backward होता है तो यानी कि यहाँ से यहाँ सपोज करो कि यहाँ पे गया कंट्रोल, तो यहाँ पे एक बार पहुँच गया तो फिर से वो लाइन एग्जीक्यूट हो रही है, क्लियर? तो यानी कि फॉरवर्ड जंप में हमारा क्या होता है कि लाइन स्किप होती है, लेकिन अगर backward जंप है तो उसमें लाइन स्किप नहीं होती है पहले से, क्योंकि ऑलरेडी ये लाइन एग्जीक्यूट हो चुका होता है, तब यहाँ पे आया। और दोबारा से कंट्रोल यहाँ पे गया, यानी कि दोबारा से, यानी कि एक ही लाइन हो सकता है कि एक से ज़्यादा दो तीन बार एग्जीक्यूट होंगी। तो ये हमारा हो गया backward फॉरवर्ड। एक और बात है कि कभी भी हमारा जो goto statement और गो टू लेबल रहेगा वो विद इन फंक्शन, मतलब मेन फंक्शन है तो मेन फंक्शन के अलावा ही रहेगा। जैसे फंक्शन अभी वैसे नहीं बताया मैंने, आगे बताऊंगा। हाँ, तो ऐसा नहीं है कि हमने एक फंक्शन से दूसरे फंक्शन में goto statement जा सकता है, नहीं, वो विद इन अ फंक्शन ही यूज हम कर सकते हैं। तो ये हो गया विद इन फंक्शन। उसके बाद क्या है कि अब यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे गो टू लेबल दे दिया, यहाँ पे लेबल, अगर यहाँ पे मैं बोलूँ गो टू लेबल सेमीकोलन, एक बार और कॉल करूँगा कोई इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पे लेबल और यहाँ पे फिर लेबल दो जगह अगर दे दूँ, तो अगर मैं यहाँ से कॉल, यहाँ से अगर goto statement देता हूँ, गो टू और लेबल, तो एक यहाँ भी डिफाइन है, एक यहाँ पे डिफाइन है, तो ये क्या कंफ्यूज हो जाएगा कंपाइलर कि यहाँ पे जाए यहाँ पे जाए। तो इसीलिए सेम नेम का हम दो लेबल यूज नहीं कर सकते। मल्टीपल goto statement हो सकता है, क्यों? क्योंकि इसको एक ही जगह जाना है, लेकिन multiple label with same name नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि एम्बिग्यूटी आ जाएगी सेम नेम, तो इसलिए ऐसा अवॉइड करना है। उसके बाद क्या है कि कई बार, हाँ कई बार क्या होता है कि हमारा प्रोग्राम जैसे एंड हो गया, तो यानी कि हमारा जगह लिखते लिखते गया और यहाँ पे एक लेबल दे दिया हमने एंड, और उसके बाद हमारा सपोज कि यहाँ पे मेन है और उसके बाद एंड। तो कभी भी हमारा प्रोग्राम जो है एक statement से क्लोज होना चाहिए, तो ऐसे लिखेंगे तो एरर आ जाएगा। अब क्या है कि एंड हमने पहुंचा दिया यहाँ पे लास्ट में, और उसके बाद क्या है कि हमारा प्रोग्राम क्लोज हो रहा है, तो यहाँ पे सेमी कॉलन से कभी भी हमारा प्रोग्राम एंड नहीं हो सकता। तो अगर कुछ नहीं है, हमें सपोज कि हमारा कुछ टास्क यहीं पे हो गया मीडियम मतलब बीच में ही, और उसके बाद हम चाहते हैं कि प्रोग्राम का हमारा कंट्रोल यहाँ पे आ जाए, तो एक हम नल statement दे देंगे, यानी कि बस सेमी कॉलन हमने दे दिया तो एक statement हो गया। तो ये हो गया। हाँ, जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि goto statement is not recommended. क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है कि पता नहीं होता है कि कब हमारा कंट्रोल कहाँ से कहाँ जा रहा है। यहाँ पे वो डायरेक्ट यहाँ पे चलेगा, फिर यहाँ पे बहुत लार्ज प्रोग्राम है तो पता ही नहीं चलेगा कब किधर से किधर जा रहे हो। तो इस केस में ये रिकमेंडेड नहीं होता कि हम यूज़ करें, खास करके तब जब हम डीबग कर रहे हैं कोड को, कुछ एरर हो गया, लॉजिकल एरर, तो उस वक्त क्या होगा कि हमें पता ढूंढने में थोड़ी मुश्किल होगी अगर हमारा प्रोग्राम काफ़ी लार्ज है, तो इसलिए ये मना किया जाता है। हाँ, एक जगह है जहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अभी जब हम नेस्टेड लूप्स देखेंगे तो उसमें नेस्टेड आएगा, चाहे नेस्टेड इफ एल्स भी अगर आ गया, इफ एल्स इफ एल्स नहीं, हाँ लूप्स अगर देखते हैं तो उसमें क्या होगा कि बहुत हमारा जैसे एक फॉर लूप है, अभी नहीं समझ में आएगा कोई इशू नहीं, चाहे हाँ इफ एल्स फॉर ले लिया, ठीक है, उसके बाद हमारा फिर फॉर हो गया, फिर इसके बाद फॉर हो गया, फिर देन फॉर हो गया एंड देन वाइल हो गया, ये सारे लूप्स हैं। अब क्या होगा कि हम कभी हमारा कोई हमारे पास कोई ऐसा तरीका नहीं है कि हम डायरेक्ट एक ही बार यहाँ से बाहर आ जाएं। एक ही है कि हम एग्जिट हो सकते हैं, प्रोग्राम को एग्जिट अगर यूज़ कर लें, लेकिन अगर हमारा ऐसा रिक्वायरमेंट है कि यहाँ तक जाने के बाद हमारा डायरेक्ट यहाँ पे आ जाए, तो उसके लिए हम एक कंडीशन होता है जो कि ब्रेक हम देखेंगे, लेकिन वो बस एक लूप से बाहर निकलता है। तो उस केस में हमारा जो है ना ये goto statement बेनिफिशियल हो सकता है। वो क्या कि डायरेक्ट यहाँ यहाँ पे लिख देंगे go to out of loop, यहाँ पे मैंने आउट ऑफ लूप लिख दिया और यहाँ पे डिफाइन कर दिया आउट ऑफ लूप। तो यहाँ पे आउट ऑफ लूप तो डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगा। तो एक ही जगह है जहाँ पे ये एज ए बेनिफिशियल मतलब बोल सकते हैं कि यूज हो सकता है, लेकिन जनरली अवॉइड किया जाता है। तो मैं भी सजेस्ट यही करूँगा कि आप लोग ना यूज़ करो, लेकिन हाँ नहीं बताऊँ तो ये भी सही नहीं रहेगा, इसलिए मैंने बता दिया। बाकी हाँ मेरे ख्याल से इसमें और कुछ नहीं हो गया। आप देखते हैं एक एग्जाम्पल इस पर।